नमस्ते दोस्तों, मैं आशा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे Asha's Mindful Living YouTube channel पर। मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा। आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा। अब बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। हेलो दोस्तों, आप सभी का Asha's Mindful Living चैनल पर स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट और आज हम बात करने जा रहे हैं जामुन के फ़ायदे स्वास्थ्य के लिए, जामुन के गुण के बारे में। जामुन जिसे वृक्षीय फल के रूप में भी जाना जाता है, एक प्रमुख ताड़ फल है जो भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है। जामुन का वृक्ष विशेष रूप से उत्तर भारत में पाया जाता है और यह वृक्ष गहरे हरे रंग के पत्तों और संगठित शाखाओं के साथ जाना जाता है। जामुन का इतिहास। जामुन का इतिहास विशाल और समृद्ध है और इसके पीछे कई कथाएं और परंपराएं जुड़ी हैं। हिंदू मिथोलॉजी में जामुन वृक्ष को सबसे पहले इंद्र की वृषभ रूपी गोपनीय अधिष्ठान के रूप में प्रकट हुआ था। यह वृषभ इंद्र के द्वारा सृजित हुआ था और वह भूमि, आसमान और पाताल तीनों लोकों को प्रतिष्ठित करने के लिए उपयोग हुआ। इसलिए जामुन को पवित्र और महत्वपूर्ण माना जाता है और इसे धार्मिक और आध्यात्मिक आयोजनों में उपयोग किया जाता है। जामुन के वृक्ष का उल्लेख भारतीय साहित्य में भी मिलता है। वेदों, पुराणों, कविताओं और कहानियों में इसका वर्णन किया गया है। जामुन के वृक्ष को जीवन, वित्तीय समृद्धि, स्थायित्व और पुरातत्व के प्रतीक के रूप में भी जाना जाता है। जामुन का फल गर्मी के मौसम में अधिक मात्रा में पाया जाता है और इसे ताजगी के साथ सीधे खाया जा सकता है या इसे जूस, जैम, मुरब्बा, शरबत और चटनी के रूप में भी उपयोग किया जा सकता है। जामुन का फल स्वास्थ्यवर्धक गुणों से भरपूर होता है, जिसमें विटामिन सी, ए और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। जामुन के वृक्ष का इतिहास बहुत पुराना है और इसे अपने धार्मिक, सांस्कृतिक और आर्थिक महत्व के कारण महत्वपूर्ण माना जाता है। यह एक ऐसा फल है जिसका उपयोग खाने के साथ साथ औषधीय और वैज्ञानिक उपयोगों में भी किया जाता है। वेदों में जामुन का वृक्ष उल्लेखित है और यह वृक्ष पौराणिक कथाओं में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यहाँ तक कि भगवान श्री कृष्ण भी बाल्यकाल में जामुन के वृक्षों के नीचे खेलते थे, इसलिए जामुन को भगवान कृष्ण के प्रिय फलों में से एक माना जाता है। जामुन भारतीय आयुर्वेद में महत्व। रक्त शोधक गुण। जामुन का रक्त शोधक गुण बहुत महत्वपूर्ण है। यह रक्त को शुद्ध करके शरीर की सार्वजनिक स्वास्थ्य को सुधारता है और संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। डायबिटीज़ के इलाज में सहायक। जामुन को डायबिटीज़ के इलाज में भी उपयोग किया जाता है। इसमें प्राकृतिक गुण होते हैं जो रक्त में शुगर के स्तर को संतुलित करने में मदद कर सकते हैं। पाचन शक्ति को बढ़ाने वाला जामुन में पाचन शक्ति को बढ़ाने वाले गुण होते हैं। इसका नियमित सेवन पाचन तंत्र को सुधारता है, आपात पाचन को दूर करता है और अपच की समस्याओं को दूर करता है। विषाक्तता दूर करने वाला जामुन का उपयोग विषाक्तता अंतर्द्रव्य निर्माण को दूर करने में मदद कर सकता है। यह शरीर में जल, गैस, विषाक्त पदार्थों को प्रभावी ढंग से बाहर निकालने में सहायता प्रदान करता है। प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने वाला जामुन में प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने वाले गुण होते हैं। यह शरीर की सामान्य रोग प्रतिरक्षा को बढ़ाता है और संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। मुंह के रोगों के इलाज में जामुन के बीजों के छाल और पत्तों का उपयोग मुंह के रोगों जैसे मसूड़ों के दर्द, मसूड़ों की सूजन, मुंह के छालों और मुंह के अल्सरों के इलाज में किया जाता है। भारतीय आयुर्वेद में जामुन के वृक्ष, फल, पत्ते, बीज और छाल का उपयोग विभिन्न रोगों के इलाज में किया जाता है। जामुन के वृक्ष के छाल का उपयोग डायबिटीज, पेट की समस्याएं, खून की कमी, गठिया, मधुमेह, जीर्ण स्वास्थ्य संबंधित रोगों, आंत्र, उदर रोग, बवासीर और विषाक्तता जैसे रोगों में किया जाता है। इसके अलावा जामुन का उपयोग मसूड़ों और दांतों की समस्याओं, नेत्र रोगों, खून के प्रवाह में सुधार, गले के रोगों और त्वचा समस्याओं में भी किया जाता है। इस प्रकार जामुन फल और वृक्ष दोनों ही भारतीय संस्कृति में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इसका उपयोग खाने के साथ साथ आयुर्वेदिक उपचारों में भी किया जाता है, जिससे यह महान फल और वृक्ष स्वास्थ्य के लिए अत्यंत उपयोगी होते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स, लाइक, शेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिए गए बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।